लोगों को नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का agri coaching by Vikas sir. अगर आप लोग B.Ed Agriculture एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं, UPCATET एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं, A O double A O agriculture supervisor, I B P S, A F O, other agriculture competitive एग्जामों की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए। ये जो वीडियो बनाया गया है इस वीडियो को ज़रूर देखिए आप लोग। Agriculture के जितने भी आज तक एग्जाम हुए हैं उसमें ये जितने भी क्वेश्चन हम करवाने जा रहे हैं बार-बार रिपीट हुए हैं। आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं अपने पहले सवाल से। पहला सवाल कह रहा है national research centre for integrated pest management कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नई दिल्ली में। ठीक है, ये वाला इसका सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, नई दिल्ली में और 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 कौन-कौन सी चीज़ें स्थित है, जैसे आई ए आर आई जिसको इंडियन Agriculture रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये भी कहाँ पर स्थित है? ये भी नई दिल्ली में स्थित है। उसके बाद आई सी ए आर, ये भी नई दिल्ली में स्थित है। एन बी पी जी आर, ये भी नई दिल्ली में स्थित है, जिसका एन बी पी जी आर का पूरा नाम होता है national bureau of plant genetic resources. इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर को हुई थी। बात करते हैं हैदराबाद की। हैदराबाद में कौन सा अनुसंधान स्थित है? तो वहाँ पर I C R I S A T, इसको कहते हैं एक्रीसेट। ठीक है, इसको बोलते हैं international research institute for semi arid tropical, इसको कहा जाता है। तो ये कहाँ पर स्थित है? ये हैदराबाद में स्थित है। ठीक है, अब बात करते हैं जूनागढ़ की। जूनागढ़ में इस, कौन सा अनुसंधान केंद्र स्थित है? National research centre for grapes. ठीक है, ये कहाँ पर स्थित है? ये जूनागढ़ में स्थित है। इसके अलावा मूंगफली अनुसंधान केंद्र भी आपका जूनागढ़ में है। बात करते हैं जबलपुर की बात। जबलपुर में कौन सा अनुसंधान केंद्र स्थित है? जबलपुर में जो अनुसंधान केंद्र स्थित है उसका नाम है एन आर सी डब्ल्यू एस, इसको कहा जाता है national research centre for weed science. ठीक है, ये कहाँ पर स्थित है? जबलपुर में स्थित है। चलिए बात करते हैं सवाल नंबर दो की। सवाल नंबर दो हमारा कह रहा है भारत में वर्ष 2018-19 में कुल गेहूं का उत्पादन हुआ। आपको बताना है 2018-19 में गेहूं का कितना उत्पादन हुआ। इसका सही आंसर हो जाएगा बी वाला, यानी कि 103.60 मिलियन टन। ठीक है, इतना उत्पादन हुआ था किसका? गेहूं में हुआ था, ये गेहूं के अंदर उत्पादन हुआ था। यानी कि 18-19 की बात करें कुल खाद्यान्न उत्पादन में ये गेहूं सेकंड नंबर पर रहा। ठीक है, ये रबी की फसल है। अब बात करते हैं फर्स्ट पे कौन सा रहा 18-19 में? फर्स्ट पे रहा इस चावल रहा।
धान। धान कितना उत्पादन हुआ था अठारह उन्नीस की बात करें तो एक सौ सोलह पॉइंट चार आठ ये धान उत्पादन हुआ था इतना, ये फर्स्ट स्थान पर रहा था। बात करते हैं अनाज में, कुल अनाज की अगर बात करेंगे तो सी वाला रहेगा। अगर यही क्वेश्चन पूछता भारत में वर्ष 2018-19 में कुल अनाज उत्पादन हुआ था, टोटल अनाज की बात करता तो दो सौ तिरसठ पॉइंट एक चार मिलियन टन हो जाता, यानी कि तब सी वाला आंसर सही हो जाता। अगर पूछता कुल दलहन उत्पादन 2018-19 में कुल दलहन उत्पादन कितना हुआ था तो बाईस पॉइंट जीरो दो जीरो आठ मिलियन टन, इतना ये दलहन उत्पादन हुआ था। ठीक है, ये याद रखेंगे आंकड़ा। और ये हो गया था पूर्ण खाद्यान्न वाली जितने सभी फसलें, तो आंसर हमारा बी वाला एकदम सही हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर तीन की बात करते हैं। भूकंप की तीव्रता मापते हैं। भूकंप की तीव्रता किससे मापी जाती है? क्रेस्कोग्राफ से, पीजो, पीजोमीटर से, राइजोमीटर से, सेस्मोग्राफ से। अब इसका आंसर जो सही हो जाएगा सेस्मोग्राफ से। भूकंप की तीव्रता किससे मापते हैं? सेस्मोग्राफ से, यानी कि डी वाला हमारा सही हो जाएगा। चलिए बात करते हैं क्रेस्कोग्राफ से क्या नापते हैं। क्रेस्कोग्राफ से पादप वृद्धि मापने हेतु इस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, प्लांट की जो ग्रोथ होती है उसकी वृद्धि मापने के लिए क्रेस्कोग्राफ का प्रयोग करते हैं। बात करते हैं पीजोमीटर का। पीजोमीटर का भूमि जल की गहराई मापते हैं। ठीक है, भूमि जल की गहराई किससे मापते हैं? पीजोमीटर के द्वारा मापते हैं। अब बात करते हैं राइजोमीटर से क्या मापते हैं। राइजोमीटर से भूमि जड़ों का घेराव मापा जाता है। ठीक है, भूमि जड़ों का घेराव मापने के लिए राइजोमीटर यंत्र का प्रयोग किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार की बात करते हैं। राजस्थान में उबड़ खाबड़ जमीन में सिंचाई की सर्वोत्तम विधि है। आपको बताना है राजस्थान के अंदर जो उबड़ खाबड़ भूमि होती है वहां पर कौन सी सिंचाई की विधि सबसे अच्छी मानी गई है? फुहारा विधि, ड्रिप सिंचाई, क्यारी विधि या फ्लड विधि। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए वाला, यानी कि वहां पर फुहारा विधि का प्रयोग किया जाता है। ए वाला आंसर सही हो जाएगा। इसको स्प्रिंकलर विधि कहा जाता है। ठीक है, ये जो विधि है फुहारा विधि, ये इजराइल के द्वारा ही विकसित की गई थी। अब बात कर लेते हैं ड्रिप विधि, यानी कि ड्रिप विधि कहाँ पर प्रयोग लाई जाती है? सबसे अधिक पानी की बचत करता है ये ड्रिप विधि। ठीक है, सबसे अधिक पानी की बचत किसके द्वारा होती है? ड्रिप विधि द्वारा होती है। अब एक क्वेश्चन यहाँ से और भी बन सकता है, जो आप ये सी वाला देख रहे हैं क्यारी विधि, भारत में सर्वाधिक प्रचलित विधि कौन सी है? क्यारी विधि है। ठीक है, अगर पूछ लेगा सिंचाई की भारत में सर्वाधिक प्रचलित विधि कौन सी है तो क्यारी विधि हो जाएगा उसका आंसर। अब बात करते हैं फ्लड विधि। जो ये फ्लड विधि है डी वाला, यानी कि सबसे ज़्यादा नुकसान पानी किसमें होता है? फ्लड विधि में होता है, ये याद रखेंगे। पूछता है क्वेश्चन कि सबसे ज़्यादा पानी की जो सिंचाई करते हैं किसमें सबसे ज़्यादा पानी हानि होती है, कौन सी विधि में? तो फ्लड विधि में सबसे ज़्यादा पानी की हानि होती है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की। सवाल नंबर पाँच हमारा कह रहा है बाजरे का कंडुआ रोग रोग का रोग कारक बताना, ठीक है। ये किस कवक, मतलब ये होता है कंडुआ रोग जो होता है कवक के कारण ही होता है। यहाँ पर कवक का वैज्ञानिक नाम दे दिया है तो उस कवक का नाम बताना है आपको, कौन से कवक के द्वारा होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा बी वाला, यानी कि टेलिपोस्पोरियम पेनिसिलेरी, ठीक है, टेलिपोस्पोरियम पेनिसिलेरी, इसके द्वारा ये होता है बाजरे में कंडुआ रोग हो जाता है, यानी कि इस कवक के द्वारा होगा। और ये जो कवक है यानी कि मृदा जनित भी है और बीज जनित दोनों है। कभी कभी पूछ लेता है जो टेलिपोस्पोरियम पेनिसिलेरी कवक जो होता है ये बीज जनित है या यानी कि बीज जनित है या मृदा जनित है, तो ये बीज और मृदा दोनों दोनों प्रकार का ये कवक है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, यहाँ पे सी वाला देख रहे हैं, यानी कि आस्टिलेगो हॉर्डियाई, हॉर्डियम वालगेयर जानते हैं किसको कहते हैं, जौ को कहा जाता है। तो आस्टिलेगो हॉर्डियाई जो है ये जौ का अनावृंत कंडुआ रोग है, ठीक है, अनावृंत कंडुआ रोग है, हम यहाँ पर लिख दे रहे हैं अनावृंत कंडुआ रोग है, ये याद रखेंगे, ये जौ का है, ठीक है। और बात कर लेते हैं डी वाला, पेरिकुलेरिया ओराइजी। पेरिकुलेरिया ओराइजी धान का झोंका रोग होता है, ठीक है, इसको ब्लास्ट रोग के नाम से भी जाना जाता है। पेरिकुलेरिया ओराइजी ये धान का झोंका रोग होता है, इसके कारण जिसको ब्लास्ट रोग कहते हैं। ये भी कवक जनित होता है, ये बीज और बीज जनित होता है, मृदा जनित नहीं होता है। ये जो होता है पायरिकुलेरिया ओराइजी बीज जनित ही रोग होता है। अब बात करते हैं ये फर्स्ट वाला है स्केलेस्पोरा ग्रेमिनिकोला, ये बाजरे का हरित बाली रोग है, ठीक है, ये भी कवक द्वारा होता है, मृदा जनित रोग है ये, ठीक है, मृदा जनित रोग है। अगर इसके जो है इसके जो कवक हैं अगर मृदा के अंदर रह गए तो अगली जो आगे वाली फसल लेंगे तो उसमें भी इस कवक पड़े रहते हैं, वो ग्रसित कर देते हैं फसल को। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छः की, यानी कि अरहर का उकठा रोग का रोग कारक बताना, ठीक है। अरहर में उकठा जो डिजीज लगता है उस रोग का रोग कारक क्या है, उस रोग का रोग कारक मतलब ए वाला सही हो जाएगा हमारा फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम द्वारा यह रोग लगता है, ठीक है। अरहर का जो उकठा रोग लगता है किसके द्वारा लगता है भाई, फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम के द्वारा लगता है। अब बात करते हैं सर्कोस्पोरा पार्सोनेटा। सर्कोस्पोरा पार्सोनेटा जो है ये मूंगफली में टिक्का रोग पैदा करता है, ठीक है। मूंगफली में कौन सा रोग सबसे भयंकर लगता है, टिक्का रोग, ठीक है। तो सर्कोस्पोरा पार्सोनेटा जो है मूंगफली में टिक्का रोग उत्पन्न करता है।
और बात करते हैं अल्टरनेरिया सोलेनाई। अल्टरनेरिया सोलेनाई के बारे में आप लोग जानते ही हैं कि आलू में अगेती झुलसा जो रोग लगता है वो किसके द्वारा लगता है? अल्टरनेरिया सोलेनाई के द्वारा लगता है। अब बात करते हैं मेलिडोगाइनी जवानिका। डी नंबर पे क्या है? मेलिडोगाइनी जवानिका। तो ये जो है ये नेमेटोड्स है। क्या है? मेलेडोगाइनी जवानिका एक प्रकार का नेमेटोड्स है जिसको सूत्रकृमि बोलते हैं। ठीक है, ये टमाटर टमाटर या सोलेनेसी जितनी भी क्रॉप होती हैं उनमें क्या कहते हैं, उनकी जड़ों में गांठ उत्पन्न कर देता है। ठीक है, जिससे हमारा जो प्लांट है वो प्रभावित हो जाता है। तो ये एक प्रकार का सूत्रकृमि है जो सोलेनेसी फैमिली की जितनी फैम इसमें फसलें होती हैं उनको सब सभी को अटैक करता है और सबसे ज़्यादा ये टमाटर में हानि पहुंचाता है। मेलाइडोगाइनी जवानिका। ये सब बातें आप याद रखेंगे। हर बार एग्जामों में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, चाहे Supervisor का हो, चाहे एओ का, चाहे डबल एओ का, चाहे एफओ का, हर बार यहाँ से एक या दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात की। चलिए भैया बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात की। सात नंबर हमारा करंट का क्वेश्चन है Agriculture से। खरीफ विपणन वर्ष 2021-22 के लिए सर्वाधिक न्यूनतम समर्थन मूल्य किस फसल का है? ठीक है, सर्वाधिक न्यूनतम समर्थन मूल्य किस फसल का आपको बताना है। मूंग का है, उड़द का है, तिल का है और मूंगफली का। तो सर्वाधिक न्यूनतम मूल्य जो है वो तिल का है, यानी कि तिल का कितना मूल्य था प्रति रुपए क्विंटल? सात हजार तीन सौ सात रुपये प्रति क्विंटल था। ठीक है, क्विंटल। और बात करते हैं मूंगफली का। मूंगफली का पाँच हजार पाँच सौ पचास रुपये था। अब बात कर लेते हैं मूंग का। मूंग का सात हजार दो सौ पचहत्तर रुपये था। और बात करते हैं उड़द की। उड़, उड़द की जो दाल का रेट था तिरसठ सौ रुपये था। ठीक है, सबसे ज़्यादा किसका हो गया? तिल का, यानी कि सात हजार तीन सौ सात रुपये प्रति क्विंटल की दर से इसका न्यूनतम समर्थन मूल्य रहा, यानी कि इसमें ए सी वाला सही हो जाएगा। अब बात करते हैं तिल। तिल का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? सिसिकम इंडिकम होता है और इसकी फैमिली जो होती है पेडिलिएसी इसकी फैमिली होती है। बात करें तिल का उत्पत्ति स्थान की, तो इसका तिल का जो उत्पत्ति स्थान है अफ्रीका है और तिलहनी की रानी कहलाती है। ठीक है, तिल जो होती है तिलहनी फसलों की रानी कहलाती है। और तिल के अंदर एक भयंकर बीमारी यानी कि रोग लगता है जिसको फाइलोडी के नाम से जाना जाता है। कभी-कभी पूछता फाइलोडी रोग जो होता है किस क्रॉप में लगता है, तो तिल के अंदर लगता है। और ये जो रोग है ये माइकोप्लाज्मा के द्वारा ही लगता है। ठीक है, माइकोप्लाज्मा के कारण तिल के अंदर जो फाइलोडी रोग हो जाता है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की।
क्वेश्चन नंबर हमारा आठ, वर्तमान में ICAR के महानिदेशक कौन हैं? पूछ रहा है वर्तमान में ICAR के महानिदेशक कौन हैं? तो ICAR के महानिदेशक वर्तमान में डॉक्टर त्रिलोचन महापात्र हैं, ठीक है, यानी कि सी वाला इसका आंसर सही हो जाएगा। और श्री नरेंद्र सिंह तोमर क्या हैं? भारत के कृषि मंत्री हैं वर्तमान में, ठीक है, ये कृषि मंत्री हैं। और डॉक्टर एस अयप्पन जो हैं ये भारत के पहले, भारत के पहले कह सकते हैं या ICAR के पहले महानिदेशक कौन थे? डॉक्टर एस अयप्पन थे। और डॉक्टर बीपी पाल के बारे में जानते हैं, गुलाब का जनक इनको कहा जाता है, ठीक है, और फर्स्ट डीजी भी रह चुके हैं ये ICAR के। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की। नौ नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है निम्नलिखित में से सही कथन नहीं है। इसमें से बताना कौन सा, चारों में से आपको ध्यान से पढ़ना है कि मतलब कौन सा कथन सही नहीं है। तो चने में निपिंग की क्रिया होती है, जी एकदम होती है, चने में निपिंग क्रिया होती है एकदम सही है। गन्ने में गिनिंग की क्रिया होती है, जी एकदम गलत है। गिनिंग की क्रिया जो होती है ये कपास के अंदर होती है, ठीक है, ये हमारा गलत हो जाएगा। ज्वार में सी एस एच वन प्रथम संकर किस्म है, जी एकदम सही है, ज्वार की सी एस एच वन प्रथम संकर की किस्म है। उसके बाद कपास में गॉसिपोल तत्व पाया जाता है, जी एकदम सही है, कपास के अंदर गॉसिपोल तत्व पाया जाता है जो कि एक विषैला पदार्थ होता है। बात करते हैं कपास, कपास में जो गिनिंग जो होता है वो कपास के अंदर होता है, यानी कि रुई और बिनेलो, बिनोला जो होता है, सीड जो होता है, उसको अलग करने की क्रिया को क्या कहते हैं? गिनिंग कहते हैं, ठीक है। और उस गिनिंग की क्रिया में H two S O four कपास में बीज और रेशे को अलग करने के लिए हट या उसको हटाने के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। किसका प्रयोग करते हैं? H two S O four का। अब कभी कभी मात्रा पूछ लेता है कितनी पर, परसेंट मात्रा उसमें प्रयोग करते हैं, तो दस प्रतिशत मात्रा इसमें प्रयोग करते हैं, ठीक है। हमारा जो इसमें आंसर हो जाएगा यानी कि बी वाला, ये बी वाला हमारा गलत है, गन्ने में ये नहीं होता है गिनिंग, ये कपास के अंदर होता है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस की। चलिए क्वेश्चन नंबर दस पर आ गए हैं। निम्नलिखित में से स्वीट कॉर्न की उन्नत किस्म का नाम बताना है कि स्वीट कॉर्न की उन्नत किस्म कौन सी है। गंगा टू है, विक्रम है, माधुरी है, किसान है। इसमें से सही आंसर जो हो जाएगा माधुरी हो जाएगा, यानी कि सी वाला हमारा सही हो जाएगा। माधुरी के साथ एक और नाम याद रखेंगे जिसका नाम है प्रिया, यानी कि माधुरी और प्रिया ये स्वीट कॉर्न की उन्नत किस्में होती हैं। उसके अलावा बात करते हैं गंगा टू की। गंगा टू जो है ये सफ़ेद दाने वाली संकर किस्म है, ठीक है, ये मक्के की सफ़ेद दाने वाली संकर किस्म है। अब बात करते हैं विक्रम की। विक्रम एक संकुल मक्का है, ठीक है, ये विक्रम जो किसकी संकुल मक्के की किस्म है। और बात करते हैं किसान जो लिखा हुआ है डी नंबर पे, चौथे नंबर पे किसान लिखा हुआ है, तो किसान जो है एक मक्के की संकुल किस्म है। ये भी अगर यहाँ पर लिखा रहता पूसा जय किसान, तो पूसा जय किसान जो है बायो 902 भी कहा जाता है इसको, स्वीट इसमें सरसों की किस्म है, ठीक है। पूसा जय किसान किसकी किस्म है? ये सरसों की किस्म किस्म है और इसको बायो 902 के नाम से भी जाना जाता है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की। मूंगफली में पॉपिंग के उपचार हेतु प्रयोग करते हैं, ठीक है। मूंगफली के अंदर एक पॉपिंग ये फिजियोलॉजिकल है और इसके अंदर क्या होता है, मूंगफली के अंदर कभी सीड नहीं बन पाते हैं, यानी कि मूंगफली का निर्माण नहीं हो पाता, उस क्रिया को क्या कहते हैं, पॉपिंग कहा जाता है, यानी कि उसमें खाली रहता है, जो खोखलापन आ जाता है, तो उसको पॉपिंग की क्रिया कहते हैं। तो ये इसके उपचार के लिए क्या करते हैं, तो इसके उपचार के लिए हम जिप्सम का प्रयोग करते हैं, ठीक है। पॉपिंग के उपचार के लिए हम क्या किसका प्रयोग करेंगे, जिप्सम का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ बात करते हैं, कभी कभी पूछ लेता है जिप्सम का सूत्र क्या होता है, तो जिप्सम का सूत्र होता है C A S O four, C A S O four two H two O, ठीक है, ये जिप्सम का सूत्र होता है। अब कभी कभी पूछ लेता है कि जिप्सम के अंदर कितना प्रतिशत जो होता है नाइट्रोजन पाया जाता है, या नहीं, जिप्सम के अंदर कितना प्रतिशत कैल्शियम पाया जाता है, ठीक है, कैल्शियम के द्वारा ही इसमें सुधार किया जाता है, मूंगफली में डाला जाता है। तो कभी कभी पॉपिंग की पॉपिंग जो होता है किसकी कमी के कारण होता है, तो कैल्शियम की कमी के कारण होता है। इसमें देखिए कैल्शियम जो होता है जिप्सम के अंदर उनतीस पॉइंट दो प्रतिशत पाया जाता है, ठीक है, उनतीस पॉइंट दो प्रतिशत इसमें कैल्शियम पाया जाता है, इसीलिए इसमें मूंगफली की खेत में इसको डाला जाता है। अब बात करते हैं यूरिया में। यूरिया में जो नाइट्रोजन होती है वो छियालीस प्रतिशत आपकी नाइट्रोजन होती है, ठीक है, यूरिया के अंदर। बात करते हैं डीएपी में। डीएपी के अंदर नाइट्रोजन जो होती है वो 18 प्रतिशत होती है, ठीक है। नाइट्रोजन कितनी परसेंट होती है डीएपी में, 18 परसेंट होती है। बात करते हैं फास्फोरस डीएपी में कितना पाया जाता है, फास्फोरस छियालीस प्रतिशत पाया जाता है। ये भी याद रखेंगे, हर बार एग्जामों में आता है कि डीएपी में फास्फोरस की मात्रा कितने परसेंट पाई जाती है, छियालीस परसेंट, और नाइट्रोजन की मात्रा अठारह परसेंट पाई जाती है। और एमओपी यानी कि muriate of potash, muriate of potash में पोटाश की मात्रा कितनी होती है, साठ प्रतिशत होती है, ठीक है, ये याद रखेंगे। म्यूरेट ऑफ पोटाश में इसमें कितना होता है, साठ प्रतिशत होता है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है सूरजमुखी में गुणसूत्र की संख्या बताना है, टू एन बराबर कितना होता है। तो सूरजमुखी में गुणसूत्र संख्या होता है टू एन बराबर चौंतीस होता है, ठीक है, ये याद रखेंगे, टू एन बराबर चौंतीस होता है। अब बात करते हैं चालीस किसका होता है। चालीस भैया याद रख लेंगे, रट लेंगे एकदम, आम का होता है चालीस, किसका किसका होता है, आम का होता है, अंगूर का होता है, और किसका होता है भैया? मूंगफली का होता है, मूंगफली का होता है और सोयाबीन का होता है। और किसका होता है? सोयाबीन का होता है। ये यानी कि आम, अंगूर, मूंगफली और सोयाबीन, इनमें इनका गुणसूत्र संख्या टू एन बराबर कितना होता है? चालीस होता है। अब बात कर लेते हैं कि छब्बीस किसका होता है। छब्बीस यानी कि टू एन बराबर छब्बीस जो होगा वो आपका तिल का होगा। किसका होगा? तिल का हो जाएगा। और किसका हो जाएगा? और देसी कपास का हो जाएगा। ठीक है, अमेरिकन कपास का नहीं, देसी कपास का रहेगा। टू एन बराबर छब्बीस हो जाएगा। अमेरिकन कपास का पूछेगा तो इसका दो गुना हो जाता है, यानी कि बावन, टू एन बराबर बावन होता है अमेरिकन कपास का। चलिए अब बात करते हैं तीस, यानी कि अलसी का कितना क्रोमोजोम नंबर होता है? टू एन बराबर तीस होता है। किसका? अलसी का। ये अलसी का आप याद रखेंगे, टू एन बराबर तीस होता है। चलिए सवाल नंबर तेरह। सवाल नंबर तेरह कह रहा है कौन सी फसल का उपयोग रेशे बनाने और खाने के तेल दोनों में किया जाता है? यानी कि रेशा बनाने में भी प्रयोग करते हैं और तेल का प्रयोग खाने में भी किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा डी वाला, यानी कि अलसी का प्रयोग जो होता है तेल का प्रयोग खाने के रूप में भी करते हैं और रेशे में भी किया जाता है, यानी डी वाला आंसर हमारा सही हो जाएगा। अब यहाँ पे सनई और जूट देख रहे हैं। सनई और जूट सिर्फ इसका प्रयोग होता है रेशा के रूप में किया जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं कपास का। कपास का जो प्रयोग होता है तेल के रूप में भी भैया करते हैं और इसमें रेशे के रूप में भी करते हैं और इसका पशु आहार के रूप में भी करते हैं, यानी कि तीन चीज़ों में इसका प्रयोग किया जाता है। कपास का तेल में भी करते हैं, रेशे में भी करते हैं और पशु आहार में भी प्रयोग करते हैं। तो इसलिए आप लोग ये ध्यान रखें, रेशा रेशा और खाने के तेल में जो प्रयोग करते हैं अलसी का ही प्रयोग किया जाता है। आगे क्वेश्चन जो हमारा चौदह नंबर है, निम्नलिखित में से सही कथन को छाटिए। ठीक है, यहाँ गलत को नहीं कह रहा, सही कथन को आपका चुनाव करना है। ठीक है, पहला देखते हैं, तिल का कुल पेडालिएसी नहीं होता है। ठीक है, कुल इसका तिल का जो कुल है, फैमिली है, ये पेडालिएसी होता है। ठीक है, ये ध्यान देंगे। सरसों का कुल मालवेसी होता है, सरसों का कुल जो मालवेसी नहीं होता है, सरसों का कुल जो होता है वो होता है क्रूसीफेरी होता है। क्या होता है भैया? क्रूसीफेरी होता है, ये याद रखेंगे। सोयाबीन में 20 से 25 प्रतिशत तेल होता है, ये जी एकदम सही है।
क्योंकि सोयाबीन में 20 से 25 प्रतिशत तेल पाया जाता है और 40 प्रतिशत क्या पाई जाती है, इसमें प्रोटीन पाई जाती है। अब यहाँ देखिए मटर में 40 प्रतिशत प्रोटीन होती है, जी एकदम गलत है। मटर के अंदर 40 परसेंट थोड़ी ना प्रोटीन होती है, इसमें 22.5 प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है। कितना? 22.5 प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है, वो भी दलहनी के अंदर। अगर बात करें हरी मटर के अंदर तो हरी मटर के अंदर 7.2 प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है, ये याद रखेंगे। तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा यानी कि सी वाला, सोयाबीन में 20 से 25 प्रतिशत तक तेल पाया जाता है। चलिए बात करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह की। निम्नलिखित में से चौला की उन्नत किस्म का नाम बताना है, कौन सी किस्म है जो चौला की है? तो पंत ऋतुराज फर्स्ट जो है ये बैगन की है भैया, किसकी है? बैगन की हो जाएगी। पूसा ऋतुराज, ये पूसा ऋतुराज जो है एकदम सही है, ये चौला की हो जाएगी, यानी कि बी वाला आंसर हमारा एकदम सही हो जा रहा। अर्का हरित देख लेते हैं किसकी किस्म है। अर्का हरित जो है भैया करेले की किस्म है, किसकी? करेले की किस्म है। और पूसा हरिम, पूसा हरित जो किस्म है ये पालक की हो जाएगी, किसकी हो जाएगी? ये किस्म जो है पूसा हरित ये पालक की हो जाएगी। अब याद रखिए अर्का पंत ऋतुराज बैगन की हो जाएगी, पूसा ऋतुराज ये चौला की हो जाएगी, अर्का हरित जो होती है करेले की हो जाएगी और पूसा हरित जो होती है ये पालक की हो जाएगी। यहाँ पे दोनों में कंफ्यूज मत हो जाइए, एक में लगा है अर्का, एक में लगा है पूसा और दोनों हरित है। एक है अर्का हरित जो रहेगी ये करेले की होगी और पूसा जो इसमें लगा है वो पालक की रहेगी। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछा गया है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की। संकर बाजरा के प्रमाणित बीज उत्पादन हेतु पृथक्करण दूरी रखते हैं। ठीक है, अगर हम संकर बाजरा, हाइब्रिड बाजरा को अगर बुआई कर रहे हैं, वो भी बीज उत्पादन के लिए हम, हमको लेना है। ठीक है, चारे वाली फसल नहीं बोना, बीज उत्पादन के लिए अगर हम फसल को लगा रहे हैं तो पृथक्करण दूरी कितनी रखेंगे, पौधे से पौधे की दूरी कितनी रखते हैं बीज उत्पादन के लिए, शुद्ध बीज प्राप्त करने के लिए। ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा यानी कि 200 मीटर रखते हैं, यानी कि बी वाला हमारा एकदम सही हो जाएगा। ठीक है, अगर ये पूछता संकर बाजरा के आधार बीज, यहाँ प्रमाणित बीज पूछ रहा है, ठीक है, संकर बाजरा के लिए आधार बीज अगर पूछता तो 1000 मीटर हो जाता। ठीक है, अब बात करते हैं 1600 मीटर किसके किसके लिए रखा जाता भैया। 1600 जो मीटर रखते हैं दूरी, ये रखते हैं फूल गोभी के लिए, याद कर लो। 1600 मीटर किसके लिए? फूल गोभी, मूली, सलजम, ये तीनों के लिए आधार बीज पृथक्करण की दूरी है। ठीक है, 1600 मीटर। अब बात करते हैं 50 मीटर। 50 मीटर किसके किसके लिए हो जाएगा? कपास के लिए, लोबिया के लिए आधार बीज पृथक्करण दूरी। ठीक है, ये हो जाएगा आधार बीज का पृथक्करण दूरी कपास और लोबिया के लिए 50 मीटर रखते हैं। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की। क्वेश्चन नंबर 17 हमारा क्या कह रहा है देख लेते हैं। 17 नंबर कह रहा है क्वेश्चन नंबर हमारा सत्रह कह रहा है कि चने के बीजों को कौन से जैव उर्वरक से उपचारित करते हैं? ठीक है, कौन से बीजों, चने के बीजों को कौन से जैव उर्वरक से उपचारित करते हैं? आप लोग जानते ही हैं चना कैसी फसल है, हमारी एक दलहनी फसल है। तो दलहनी फसलों के लिए कौन सा कल्चर का प्रयोग करते हैं? तो राइजोबियम का प्रयोग किया जाता है। जितनी भी दलहनी क्रॉप्स होती हैं सभी दाल वाली फसलों के लिए राइजोबियम का प्रयोग करते हैं, यानी कि ये सहजीवी का काम करता है। और बात करते हैं पूछता असहजीवी के लिए, ठीक है, असहजीवी के लिए एजोक्टोबैक्टर और एजोस्पिरिलम, यानी कि अनाज वाली जितनी भी रहेगा, अनाज वाली, अनाज वाली के लिए असहजीवी, ठीक है, असहजीवी, असहजीवी जो होगी वो क्या है, कभी-कभी सहजीवी और असहजीवी पूछ लेता। असहजीवी हमारे एजोक्टोबैक्टर और एजोस्पिरिलम है और राइजोबियम जो है ये सहजीवी के रूप में काम करता है, ठीक है। राइजोबियम को लेकिन जितनी भी दलहनी वाली फसलें होती हैं उसके अंदर डाला जाता है और जितनी अनाज वाली क्रॉप्स होते हैं उसके अंदर एजोक्टोबैक्टर और एजोस्पिरिलम इसके अंदर डा, डाला जाता है। और बात करते हैं एजोला का। एजोला को जानते हैं, एजोला हुआ, फर्न हुआ, ये सब जितने भी होते हैं ये धान के खेतों के लिए डाला जाता है, ठीक है। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन इकट्ठा करने के लिए ये धान में एजोला को डाला जाता है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की। क्वेश्चन नंबर 18 हमारा कह रहा है जूट से संबंधित है। जूट से संबंधित क्या है भैया? रेटिंग है, रिबोनिंग है, स्ट्रिपिंग है या उपरोक्त सभी है? तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी कि डी वाला आंसर सही हो जाएगा। रेटिंग जो क्रिया करते हैं ये भी जूट के अंदर करते हैं, रिबोनिंग क्रिया जो भी ये भी जूट के अंदर करते हैं, स्ट्रिपिंग जो होती है ये भी जूट के अंदर करते हैं। अब बात करते हैं रेटिंग होता क्या है। रेटिंग यानी कि हम जल के अंदर उसको जो होता जूट होता है उसको हम दबा देते हैं, यानी कि उसका टेम्परेचर जो होता है वहाँ का चौंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए और 12 से लेकर 16 दिन को दिन के लिए हम उसको पानी के अंदर रहने देते हैं, ठीक है। और उसी पानी के अंदर सड़न पैदा हो जाती है। जो सड़न पैदा होती है वो एक फंगस के कारण होती है। उस फंगस का नाम होता है एस्परनाइगर फंगस, ठीक है। क्या नाम होता है? एस्परनाइगर फंगस के कारण उसमें सड़न पैदा हो जाती है। बात करते हैं इसमें रेबोनिंग क्या होता है। ये जो रेबोनिंग है, ठीक है, रेबोनिंग जैसे नाम से ही प्रतीक हो रहा है कि हमारे यहाँ का वर्ड नहीं है। रेबोनिंग जो क्रिया है ये चीन और ताइवान के अंदर करते हैं, ठीक है, चीन और ताइवान के अंदर करते हैं। क्या होता है कि जूट का जो होता है ग्रीन वाला पार्ट जो होता है ऊपर वाला, उसको उतार लिया जाता है, हटा लिया जाता है और उसको हटाए वाले पार्ट को, जो ग्रीन वाला पार्ट होता है उसको इकट्ठा करके पानी के अंदर हम डुबो देते हैं, ठीक है। ये जो क्रिया होती है रेबोनिंग क्रिया कहलाती है। अब बात करते हैं स्ट्रिपिंग। स्ट्रिपिंग क्या होता है?
ये जो स्ट्रिपिंग जो क्रिया होती है ये रेटिंग करने के बाद की क्रिया होती है, ठीक है। रेटिंग करने के बाद हम आ, क्या करते हैं, हम पानी में जो धुलाई करते हैं उस क्रिया को क्या कहते हैं, स्ट्रिपिंग कहा जाता है, ताकि जो हमारा फाइबर होता है वो चमकने लगे, अच्छा साफ सुथरा दिखे, उस क्रिया को कहते हैं स्ट्रिपिंग। यानी कि जो रेटिंग करने के सड़ गड़ जाए उसके बाद हम उतार लेंगे, उतारने के बाद उसकी धुलाई करेंगे, अच्छे से सफाई करेंगे, तो वो क्रिया हमारी कहलाएगी स्ट्रिपिंग कहलाएगी। यानी कि जो चार तीनों क्रिया हैं ये जूट के अंदर की जाती है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की। उन्नीस नंबर कह रहा मूंगफली से संबंधित है। मूंगफली से संबंधित क्या भाई संबंध है? पॉपिंग, पॉपिंग हो गया, यहाँ भी पॉगिंग लिखा हुआ है, उसके बाद अल्फा टॉक्सिन उपरोक्त सभी, ठीक है। इसमें से जो है आंसर हो जाएगा यानी कि डी वाला सही हो जाएगा, क्योंकि पॉपिंग क्रिया भी होती है, पॉगिंग क्रिया भी होती है, अफ्लाटॉक्सिन भी पाई जाती है, ठीक है। अब देखिए जो मूंगफली है भारत की मुख्य तिलहनी फसल है। भारत की मुख्य तिलहनी अगर पूछेगा कौन सी फसल है, तो भारत की मुख्य जो तिलहनी फसल है वो मूंगफली होती है, ठीक है। ये खरीफ सीजन की फसल होती है और इसको रबी के सीजन में भी लगाया जा सकता है। रबी सीजन में मुख्य तिलहनी फसल जो होती है वो सरसों होगी। अगर रबी सीजन की मुख्य तिलहनी फसल पूछेगा तो सरसों हो जाएगी। अगर एक चीज़ और इसमें ध्यान दें, पोगिंग जो क्रिया होती है सीड ना बनना, पोगिंग किसे कहते हैं? पोगिंग जो होती है सीड का ना बनना, उस क्रिया को क्या कहते हैं? पोगिंग कहते हैं। और यहाँ पे पैगिंग लिखा हुआ है। पैगिंग जो होता है पॉड के निर्माण पचपन से पचपन दिन बाद अगर होता है तो उस क्रिया को क्या कहते हैं? पैगिंग, पैगिंग पीरियड कहा जाता है। उसके बाद अफ्लाटॉक्सिन, अफ्लाटॉक्सिन यहाँ पे वर्ड आया सी नंबर पे, यानी कि कभी-कभी आप लोग मूंगफली खाते हैं तो कड़वापन आ जाता है या कसैलापन आता है, तो उसमें देखते हैं उसके सीड के ऊपर कुछ ब्लैक कलर के या ब्राउन कलर के फंगस लगे होते हैं, ठीक है। वो फंगस जो होते हैं वो एस्परजिलस फंगस होते हैं। कौन से फंगस होते हैं? एस्परजिलस फंगस होते हैं, जिसके कारण मूंगफली हमारे कड़वापन आता है। तो वो फंगस जो होता है मूंगफली के सीड के अंदर पाया जाता है। और उसको फली को क्या करते हैं, स्टोर करते समय नमी जो होती है आठ प्रतिशत नमी रखते हैं। और बीज का अगर स्टोर कर रहे हैं, सीड का, मूंगफली के सीड का स्टोर कर रहे हैं, तो नमी कितनी होनी चाहिए सीड के अंदर? पाँच परसेंट हो, होनी चाहिए। अगर सीधे मूंगफली का स्टोर कर रहे हैं तो आठ परसेंट नमी पर करना चाहिए, तब ये जो है अफ्लाटॉक्सिन जो एस्परजिलस फंगस जो होते हैं ये नहीं बनेगा, ठीक है। ये सब तीनों जो चीज़ें होती हैं इसके मूंगफली के अंदर होती हैं। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की। क्वेश्चन नंबर बीस कह रहा है जड़ क्षेत्र से पोषक तत्वों एवं लवणों का पानी के साथ मृदा के नीचे की ओर जाना क्या कहलाता है, ठीक है। जल क्षेत्र में पोषक तत्व और लवणों का पानी के साथ मृदा के निचली सतह पर चले जाना क्या कहलाता है, ये आपको बताना है, ठीक है। क्या कहलाता है भैया? सीपेज कहलाता है, परकोलेशन कहलाता है, लीचिंग कहलाता है, इन इनफिल्ट्रेशन कहलाता है, इनफिल्ट्रेशन कहलाता है। इसमें से बताना है चारों में से कौन सा सही है। तो इसमें चारों में से जो सही है आंसर है यानी कि सी वाला सही है, यानी कि लीचिंग क्रिया कहलाती है वो। अब बात करते हैं सीपेज किसे कहते हैं। वाटर का बहाव जमीन के नीचे से हो रहा है तो वो क्रिया कौन सी कहलाती है, सीपेज कहलाती है। अगर हमारे जल का बहाव जो है पानी के नीचे की निचले सतह से नीचे से नीचे की तरफ जा रहा है तो वह क्रिया कहलाती है, सीपेज कहलाती है। परकोलेशन जो होता है ये पानी जमीन में जाता है, ठीक है, पानी जो होता है जमीन में जाता है और जमीन से और जमीन से जमीन में ही चला जाता है। इस क्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं, पार्कोलेशन कहते हैं, यानी कि मृदा का पानी मृदा में ही चले जाना, इस, इस क्रिया को कहते हैं पार्कोलेशन कहलाते हैं। और इनफिल ये जो है इनफिल्ट्रेशन जो होता है वायु से जमीन में पानी जाता है, ठीक है, इसमें क्या होता है वायु से पानी जमीन में जाता है, इसको वायु से वायु विधि कह सकते हैं। इनफिल्ट्रेशन में, पार्कोलेशन मृदा से मृदा में होता है। और इसमें जो दो, दूसरे वाली सीपेज वाली जो विधि है इसमें बहाव जो होता है जमीन के नीचे की ओर होता है, नीचे की तरफ एकदम चला जाता है पानी, उसको कहते हैं सीपेज कहा जाता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा यानी कि लीचिंग हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस की, धान के खेत से कौन सी गैस निकलती है? ये सब लोग जानते हैं धान के खेत में कौन सी गैस निकलती है। तो धान के खेत में जो गैस निकलती है वो मीथेन निकलती है। कौन सी गैस निकलती है? मीथेन, यानी कि ए वाला सही है हमारा। क्वेश्चन नंबर 22 की बात कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 हमारा कह रहा है माल्ट बनाने में प्रयोग किया जाता है। माल्ट बनाने में कौन सी फसल का प्रयोग करते हैं? बाजरा, ज्वार, जौ, सावा, ठीक है। तो माल्ट बनाने में जो प्रयोग किया जाता है जौ का ही प्रयोग किया जाता है, यानी कि सी वाला हमारा एकदम सही हो जाएगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस, आइसक्रीम में दुग्ध वसा का लगभग प्रतिशत होता है। आइसक्रीम में दुग्ध वसा का लगभग प्रतिशत बताना है, कितना प्रतिशत होता है? आठ प्रतिशत, बारह प्रतिशत, सोलह प्रतिशत, बीस प्रतिशत, इसमें से कौन सा सही होगा? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ए वाला, यानी कि आठ इसका सही हो जाएगा। आइसक्रीम में वसा की मात्रा अगर आठ से लेके दस से लेके बारह प्रतिशत होती है, ठीक है। आइसक्रीम में वसा की मात्रा आठ से लेके बारह प्रतिशत होती है, मेन ही आठ प्रतिशत ही रखा जाता है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की, यानी क्वेश्चन नंबर चौबीस हमारा कह रहा है बर्बरी नस्ल है। बर्बरी बताना है किसकी नस्ल है, तो बकरी की है, गाय की है, भैंस की है, भेड़ की है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए वाला, यानी कि बर्बरी जो नस्ल है ये बकरी की है। बकरी की ये जो नस्ल है दुधारू, अगर बकरियों के नाम कभी कभी पूछ लेता है कौन सी दुधारू नस्ल की बकरी है, तो सानेन है, जमुनापारी है, बर्बरी, बीटल, मालाबारी, सूरती इत्यादि, ये सब जो है दुधारू नस्ल हैं बकरी की। अब बात करते हैं मांस के लिए सबसे अच्छी जो इसमें बकरियां हैं वो कश्मीरी है, मारवाड़ी है, जमुनापारी है, मालाबारी है, ब्लैक बंगाल। सबसे अच्छा अच्छा जो मांस होता है ब्लैक बंगाल का ही होता है बकरियों में। बात करते हैं बाल के लिए जो बकरियां पाली जाती हैं तो पाशमीना है, कश्मीरी है, चेंगू है, अंगोल है, केतकली, ये बालों के लिए पाली जाती हैं। उसके बाद खाल के लिए ब्लैक बंगाल का प्रयोग जो नस्ल है ब्लैक बंगाल बकरी की, इसका प्रयोग खाल के रूप में भी करते हैं। द्विकाजी जो नस्ल है ये जमुनापारी जो द्विकाजी के रूप में यानी कि दूध भी देती है और इसका प्रयोग मांस उत्पादन के लिए भी कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है असील एक नस्ल है, बताना असील एक किसकी नस्ल है। असील जो नस्ल है ये किसकी है, मुर्गी की है, ठीक है, ये याद रखेंगे, सी वाला हमारा सही हो जाएगा। यानी कि असील जो मुर्गी है ये द्विकाजी है, या कह सकते हैं इस नस्ल को मेन उद्देश्य होता है लड़ाई के उद्देश्य से या मनोरंजन के उद्देश्य से इसको पाला जाता है। और इसके अलावा कौन कौन सी नस्लें हो सकती हैं, जैसे ब्रह्मा, कोचीन, असील, चटगांव, न्यू हैम्पशायर, ये जितनी भी नस्लें हैं ये मांस उत्पादन के लिए मुर्गियों की पाली जाती है। और अंडा उत्पादन की बात करें तो अंडा उत्पादन के लिए सबसे अच्छी जो नस्ल बताई है व्हाइट लेग हॉर्न और मिनोरका, ठीक है, ये अंडा उत्पादन के लिए सबसे अच्छी नस्ल मानी जाती है, व्हाइट लेग हॉर्न और मिनोरका, ये दोनों काफ़ी फेमस वेराइटियाँ हैं इसकी मुर्गी की। और द्विकाजी नस्लें भी हैं अंडे और मांस दोनों के लिए उत्पादन के लिए, जैसे रोड आइसलैंड रेड और आल्ट्रो लार्पा और फ्लाई मॉथ रॉक, ये सब जो इतनी वैरायटी है यानी कि द्विकाजी हैं, अंडा और मांस दोनों के लिए पाली जाती हैं। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की। क्वेश्चन नंबर 26 हमारा कह रहा है large white large white Yorkshire नस्ल किसकी है, ये बताना है। लार्ज वाइट यॉर्कशायर नस्ल किसकी है, बकरी की है, भेड़ की है, बत्तख की, सूअर की, ठीक है। ये जो नस्ल है ये हमारी नस्ल जो है सूअर की है, ठीक है। वो लार्ज वाइट यॉर्कशायर किसकी नस्ल है, सूअर की नस्ल है। इसके अलावा सूअर की कुछ और नस्लें होती हैं, जैसे बात करते हैं लार्ज वाइट यॉर्कशायर और middle white Yorkshire, Landrace, Tamworth, Berkshire, ठीक है। इस प्रकार की जो नस्लें हैं ये सूअर की वैरायटी हैं जो हर एग्जामों में पूछा जाता है, काफ़ी एग्जामों में पूछा गया है, क्योंकि सूअर की वैरायटियाँ बहुत कम ही लोग पढ़ते हैं। और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की। 27 नंबर क्वेश्चन कह रहा खीस क्या है भैया, खीस क्या है आपको बताना है। ये मादा द्वारा बच्चा देने के बाद प्रथम बार निकाला गया दूध है, या संघनित दूध है, या वाष्पशील दूध है, या बिना जमा हुआ दूध है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा यानी कि ए वाला, मादा द्वारा बच्चा देने के बाद प्रथम बार निकाला गया दूध क्या कहलाता हमारा, खीस कहलाता, यानी कि ए वाला हमारा सही हो जाएगा।
ठीक है, खीस के बारे में और भी कुछ चीज़ें जान लेते हैं, जैसे खीस जो मादा द्वारा बच्चे देने के बाद तुरंत अयन से प्राप्त जो दूध होता है उसको क्या कहते हैं? खीस कहा जाता है। ठीक है, और खीस जो होता है बच्चों में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। खीस में दूध की अपेक्षा दो गुना केसीन पाई जाती है। ठीक है, ये याद रखेंगे, खीस में दूध की अपेक्षा दो गुना केसीन की मात्रा पाई जाती है और दो से लेकर छः गुना एल्ब्यूमिन पाई जाती है और बारह से लेकर पंद्रह गुना ग्लोबुमिन पाई जाती है। ठीक है, ग्लोबुमिन क्या है? ग्लोबुमिन एक प्रकार की प्रोटीन होती है। ठीक है, बारह से लेकर पंद्रह प्रतिशत इसमें खीस के अंदर प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है। और नौ गुना अधिक क्या पाई जाती है? कैरोटीन पाई जाती है। और सत्रह गुना अधिक क्या पाया जाता है? आयरन पाया जाता है। इन सब बातों को आप ध्यान देंगे। ठीक है, आज का हमारा जो टॉपिक था Agriculture से रिलेटिव था, यानी कि ये जो जितने भी क्वेश्चन सत्ताईस क्वेश्चन करवाए हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हर एग्जामों में, यहाँ तक कि यूपी पीसीएस जो प्री एग्जामों में है उसमें भी ये आया हुआ है। आप अगर 2013 पीसीएस का प्री क्वेश्चन देखेंगे तो उसमें ये सब जितने भी क्वेश्चन करवाए हैं सब क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। आज की सीरीज हमारी यहीं समाप्त होती है। अगर आप लोगों को हमारा ये आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करिए, लेकिन सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you, धन्यवाद।